जय हिंद। RRB के आने वाले परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए जो ये previous year question का सीरीज चला रहा है उसमें परसेंटेज चैप्टर का lecture नंबर तेरह है, है ना। इसके पहले बारह लेक्चर हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं और आप लोग देख रहे हैं कि इस पूरे चैप्टर में कहीं भी हम लोग किसी भी फॉर्मूला का यूज़ किए बिना बस बेसिक कॉन्सेप्ट के आधार पर बहुत आसानी से हर क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। तो बहुत अच्छे अच्छे ट्रिक्स और कॉन्सेप्ट सीखने के लिए हैं जो एग्जाम में क्वेश्चन को बहुत आसान बना देंगे आपके लिए। तो इस सीरीज़ को हम लोग आगे बढ़ाते हुए देखते हैं कि किस तरह का क्वेश्चन पूछा गया है। इसके पहले देखो नंबर सिस्टम और L C M S C वगैरह हो चुका है, कई तरह के चैप्टर्स हो चुके हैं, तो आप लोग उसको भी जाकर देखिए। अगर कहीं किसी तरह का कंफ्यूजन हो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। देखो पहला क्वेश्चन क्या है, बैंक अरविंद को इतना का कर्ज देने के लिए तैयार हो जाता है। अब इतना बड़ा डाटा है कि उसको पढ़ने का भी मन नहीं करेगा, है ना। उसके व्यवसाय शुरू करने के लिए आवश्यक राशि सत्रह प्रतिशत कम है, यह भी अच्छी बात है। उसे कितने राशि की आवश्यकता है, ठीक है। देखो देखने में तो क्वेश्चन आसान है। आसान क्यों है? क्योंकि करना कुछ नहीं है, बहुत साधारण सा काम ये करना है कि भाई जो इसको बैंक पैसा दिया वो जो जरूरी था उससे सत्रह प्रतिशत कम रहा, मतलब सौ प्रतिशत होता है कोई भी चीज़ अपने आप में, उससे अगर कोई सत्रह प्रतिशत कम है मतलब कितना है भाई, तिरासी प्रतिशत है। और यही तिरासी प्रतिशत बैंक उसको दिया है कितना, to three eight seven five और सिक्स नाइन सेवन। तो कितने राशि की आवश्यकता थी, तो सौ प्रतिशत निकालना है। अब देखो इसको करने के लिए कायदे से कोई एक प्रतिशत निकालेगा तो बटा में तिरासी आएगा, फिर अगर सौ प्रतिशत निकालेंगे तो फिर क्या हो जाएगा भाई, सौ से गुना भी करना पड़ेगा, इतना बड़ा काम करना पड़ेगा, और इतना करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा समय बर्बाद हो जाएगा, गलती का चांस है सौ अलग है, ठीक है, भाग लगाने में। तो देखो सीधा सा बात आपको ये समझना चाहिए पहले तो कि तीन से यहाँ पर पीछे में सात है, ठीक है, तो या तो भाग लगते लगते पीछे सत्रह बचेगा या सत्ताईस बचेगा, सैंतीस बचेगा, इसी तरीके का चीज बचेगा, है ना। तो अगर सत्रह बचता तो इसमें तो ये तिरासी का ही पीछे वाला तीन से भाग लगता नहीं, कुछ दशमलव में आने लगता, ठीक है। और दशमलव में भी आके उस शांत नहीं होता, शांत दशमलव नहीं होता। क्यों? क्योंकि नीचे इस तरह का संख्या कभी शांत दशमलव नहीं देता। आप लोग को दशमलव भिन्न में बता चुके हैं कि नीचे अगर दो और पाँच का गुणनफल हो, दो और पाँच का गुणज हो, तभी शांत दशमलव भिन्न आता है। ये तिरासी टाइप का चीज जिसमें पीछे तीन है वो शांत दशमलव भिन्न तो देगा नहीं, और शांत दशमलव भिन्न नहीं देगा तो इसका मतलब आपको जो ऑप्शन है वो दशमलव में दिखना चाहिए था, दशमलव में कोई भी ऑप्शन नहीं है। इसका मतलब ये है कि ये तिरासी से पूरा पूरा कट रहा है ऊपर वाला। आई बात समझ में? मेरे कहने का मतलब क्या है कि तिरासी से पूरा पूरा भाग लगना चाहिए। तो इसका मतलब क्या हो सकता है, सत्ताईस हो सकता है, या फिर संतावन हो सकता है, या संतानवे हो सकता है। तो अगर सत्ताईस ही हुआ मान लो, तो इसमें तिरासी के तीन से भाग लग के इकाई अंक पर नौ दिखना चाहिए और नौ के बगल में दो जीरो भी दिखना चाहिए सौ की वजह से, तो पीछे नौ सौ आएगा जो कि ऑप्शन नंबर ए में है। बस इतना सा बात अगर आप सोच लेते हैं तो कलम चलाने का भी जरूरत नहीं है कि भाई नीचे पीछे इधर सत्ताईस दिखेगा और सत्ताईस में तीन से भाग लग के नौ आना चाहिए और नौ के बगल में दो जीरो आना चाहिए, ठीक है। कुछ करने का जरूरत नहीं है। आई बात समझ में? मुश्किल तो नहीं है। कहीं पे ऐसा लग रहा हो कि खतरनाक सा कैलकुलेशन है और उसको सॉल्व करना मुश्किल है या समझ में नहीं आ रहा है तो आप कह सकते हैं। देखो अब ये क्वेश्चन क्या है, एक निवेशक अपनी पूंजी का आधा भाग पाँच परसेंट पर एक चौथाई इतना, बाकी आठ परसेंट, ठीक है, ये सब दिया हुआ है। एक तरीके से देखा जाए तो ये ब्याज वाला क्वेश्चन है, ठीक है, लेकिन प्रतिशत पर ही आधारित है पूरा का पूरा चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज। तो ब्याज भी कुछ और नहीं है, वो प्रतिशत का ही एक हिस्सा है। लाभ हानि क्या है, वो प्रतिशत का एक हिस्सा है, ठीक है। प्रतिशत और अनुपात समानुपात ही दो चैप्टर ऐसे हैं जो बेस है पूरे अर्थमेटिक्स के, और सारे चैप्टर इसी के हिसाब से चलते हैं, इसलिए इसको सीखना बहुत ज़्यादा जरूरी है। अब देखो क्या कहा जा रहा है, मान लो पूंजी कुछ एक्स रहता, मान लो, तो इसका आधा भाग मतलब एक्स बटा दो पाँच प्रतिशत पर निवेश किया, मतलब क्या पाँच बटा सौ पर निवेश किया, ठीक है। और कितने साल के लिए निवेश कर रहा है भाई, तो दो साल के लिए, समझते जाना। दूसरा हिस्सा क्या है, एक चौथाई भाग मतलब एक्स बटा चार हिस्सा, कितने पर निवेश किया, दस परसेंट पर, मतलब दस बटा सौ, और कितने साल के लिए किया, दो साल के लिए। प्लस तीसरा हिस्सा क्या है, तो भाई आधा और एक चौथाई मिला के तीन चौथाई तो हो गया, तो तीसरा हिस्सा क्या है, ये भी एक चौथाई होगा, मतलब एक्स बटा चार कितने प्रतिशत पर किया, तो आठ प्रतिशत पर निवेश किया, आठ बटा सौ गुने कितने साल के लिए, दो साल के लिए, तो आय टोटल कितने हो गई, अट्ठाईस सौ। इसी चीज को अगर सॉल्व कर दे तो काम बन जाए, ठीक है। अच्छा देखो ये ये यहाँ भी दो है, यहाँ भी दो है, यहाँ भी दो है, अगर कॉमन लेके काट दोगे तो दूसरी तरफ चौदह सौ नजर आएगा, ठीक है। और यहाँ देखो नीचे दो सौ है, यहाँ चार सौ है, यहाँ चार सौ है, तो अगर एलसीएम चार सौ ले लो मान लो, तो यहाँ पर दो सौ से चार सौ में लगेगा दो बार में, और दो से इस पाँच में गुना होकर क्या आएगा भाई, दस एक्स जोड़ चार सौ से भाग, भाग लगाएंगे तो एक बार में, फिर दस एक्स, फिर यहाँ पर आठ एक्स बराबर कितना भाई, चौदह सौ। और देखो दस दस बीस और आठ अट्ठाईस, अट्ठाईस एक्स बटा चार सौ जो है, अट्ठाईस एक्स बटा चार सौ जो है ये चौदह सौ के बराबर है। तो अट्ठाईस से एक सौ चालीस में पाँच बार में लगता है, पचास आ गया, और चार सौ गुना पचास क्या होगा भाई, दो हज़ार, तो बीस हज़ार। आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी। आया बात समझ में? और देखो अगर थोड़ा सा कैलकुलेशन फास्ट हो जाएगा, आप सीधे देख के यहाँ से भी बता सकते हैं कि यहाँ पर कितना आ रहा है भाई, पाँच दूना दस, दस दूना बीस, आठ दूना सोलह, ठीक है। तो बीस और सोलह छत्तीस, दस छिया, दस बीस तीस, तीस दस चालीस और छः छियालीस, ठीक है, और यहाँ पर इसका दुगना भी तो है, दस का दुगना बीस, ठीक है, तो उससे काट कूट के यहाँ पर क्या है आपका सॉल्व हो जाएगा। तो आई बात समझ में। अगला क्वेश्चन हम लोग करते हैं। 2001 में चीनी का उत्पादन पंद्रह सौ चौरासी मिलियन था, उन्नीस सौ इक्यानवे से 20 परसेंट अधिक था, तो उन्नीस सौ इक्यानवे में चीनी का उत्पादन ज्ञात कीजिए। तो देखो 20 परसेंट अधिक था मतलब 120 प्रतिशत था, और इसी 120 प्रतिशत का मान दिया हुआ है आपको पंद्रह सौ चौरासी। तो निकालना क्या है उन्नीस सौ इक्यानवे में, मतलब पहले शुरुआत में जो था 100 प्रतिशत, उसका मान निकालना है। तो भाई 100 प्रतिशत का मान निकालने के लिए क्या करोगे, पहले तो इसको इससे काटोगे, है ना, और फिर 100 से गुना करोगे। तो 12 से अगर काट ले हम लोग तो यहाँ पर आएगा 10, और 10 आएगा, इधर 12 से काटेंगे तो कितना आएगा, बारह एकम बारह, बारह तिया छत्तीस, बारह दूना चौबीस। दस प्रतिशत का मतलब एक सौ बत्तीस, तो 10 का 10 गुना 100 प्रतिशत, तो 132 का 10 गुना 1320। आई बात समझ में? आंसर ऑप्शन नंबर डी है। बहुत आसान सा सवाल है। अगला क्वेश्चन देखो, एक दवा पर्यवेक्षक क्या कहता है, zero point zero five percent दवाओं को दोषपूर्ण बताता है। तो चार दवा खारिज करने के लिए सैंपल स्पेस कितना होना चाहिए, कितना सारा दवा को जांच करेगा तो उसको चार गलत मिलेगा। तो भाई zero point zero five percent का मान आपको दिया हुआ है चार, तो सौ प्रतिशत का मान निकालना है। यही क्वेश्चन इतना ही सॉल्व करना है, काम बन जाएगा। तो इसको आप क्या कह सकते हैं भाई, पाँच बटा सौ और प्रतिशत वाला सौ, ठीक है, बराबर कितना, या इसको नहीं भी करोगे तो चल जाएगा, इस प्रतिशत को रहने दो यहीं पर, ठीक है, बराबर कितना चार। और देखो पाँच से ये सौ कटेगा बीस बार में, और बीस उधर जाके गुना होगा, तो आप कह सकते हैं कि एक प्रतिशत का मान आएगा अस्सी, और एक प्रतिशत अगर अस्सी आया तो सौ प्रतिशत का मान कितना हो जाएगा भाई, अस्सी पे डबल जीरो, आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी। आ रहा बात समझ में? कहीं किसी को कोई दिक्कत हो तो बताइए। किसी मिश्र धातु में पंद्रह प्रतिशत चांदी है और भार इक्यावन ग्राम बोल रहा है, ठीक है, मतलब इस पंद्रह प्रतिशत का मान आपको दिया हुआ है कितना, इक्यावन, और बोल क्या रहा है, दूसरे धातु की मात्रा, मात्रा बताइए। तो एक धातु तो चांदी है पंद्रह परसेंट, तो दूसरा का जो है वो जरूर पचासी परसेंट होना चाहिए, इसी का निकालना है। तो क्या करना होगा भाई, इक्यावन और पंद्रह प्रतिशत का मान इक्यावन है, तो एक प्रतिशत का निकालने के लिए क्या करेंगे, बटा में पंद्रह आएगा, पचासी प्रतिशत का निकालने के लिए पचासी से गुना भी हो जाएगा, है ना। अब देखो पाँच से पंद्रह तीन बार में कटता है और पचासी कटता है सत्रह बार में, और तीन से इक्यावन सत्रह बार में। अब जिसको सत्रह का वर्ग पता होगा सीधे बोल देगा सत्रह सत्रह है दो सौ उन्नीस, ऑप्शन दो सौ नवासी, ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर हो गया। आ रहा बात समझ में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किसी राशि का बत्तीस परसेंट का चालीस परसेंट का साठ परसेंट, देखो एनटीपीसी में पूछा हुआ सवाल है, बहुत आसान आसान क्वेश्चन पूछा जाता है, बिल्कुल भी घबराने का जरूरत नहीं है। मान लो राशि x है तो इसका बत्तीस बटा सौ गुना चालीस बटा सौ गुना साठ बटा सौ, इसका मान आपको दिया हुआ है चार सौ बत्तीस, तो x का मान निकालना है। तो भाई देखो दो जीरो तो इधर पहले दो जीरो काट लो, ठीक है, और यहाँ 432 है, ठीक है, इस तरफ, तो आठ से हम लोग काट सकते हैं, आठ चौका बत्तीस और आठ से ये कटेगा कितनी बार में, आठ पचे चालीस और कितना, आठ चौका बत्तीस। और काटो इसको दो से, तो दो से कटेगा तो इधर दो आएगा और इधर आएगा सत्ताईस। और कटेगा भाई, चार से काट लो, चार से काट लो, चार से सौ काट लो पच्चीस बार में, ठीक है। और क्या कट सकता है, तो तीन से छः कट सकता है दो बार में और तीन से सत्ताईस कट सकता है नौ बार में। फिर दो दूना चार से सौ कट सकता है पच्चीस बार में। अब देखो पच्चीस पच्चीस से छः सौ पच्चीस और छः सौ पच्चीस गुना नौ आपको करना है। तो एक तो चीज़ आप देख सकते हैं कि नौ गुना पच्चीस गुना पच्चीस जो है ये हम लोग को करना है। तो या तो 625 में नौ करो और नहीं तो अगर थोड़ा ज़्यादा दिमाग लगाओगे तो नौ को तीन गुना तीन कहोगे और ये नजर आएगा पच्चीस या पचहत्तर गुना पचहत्तर। और देखो पचहत्तर का वर्ग करना बहुत आसान है। कैसे? पचहत्तर के वर्ग का तरीका है कि जिसके पीछे भी पाँच आता है उसका वर्ग करने का, उस संख्या के वर्ग करने का तरीका क्या है कि पाँच का वर्ग पच्चीस लिखो और सात है तो सात से एक बढ़ा के आठ से गुना करो, आठ सते छप्पन, छप्पन पच्चीस इसका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, देखो हर क्वेश्चन के भीतर कई सारे कॉन्सेप्ट और ट्रिक आप लोग को दिए जाते हैं ताकि आपका कैलकुलेशन फास्ट हो जाए, आसान हो जाए। ठीक है, तो किसी संख्या का चौवालीस परसेंट दे रहा है कितना, इतना, तो उस संख्या का तिरसठ परसेंट का मान बताना है। ठीक है, तो देखो भाई चौवालीस प्रतिशत अगर है सेवन नाइन एट पॉइंट सिक्स, तो तिरसठ प्रतिशत का मान निकालने के लिए आपको तो ये करना पड़ेगा सेवन नाइन एट सिक्स बटा में चौवालीस, अभी पॉइंट जो सिक्स के बगल में था उसको हटाएंगे तो नीचे दस आएगा और गुना तिरसठ भी ऊपर होगा। अब देखो ऊपर हम लोग देख रहे हैं आठ सात पंद्रह और नौ छः पंद्रह, अल्टरनेट नंबर बराबर आ रहा है ना, तो ग्यारह से कट जाएगा, ग्यारह चौक चौवालीस और ग्यारह से काटेंगे तो ग्यारह सत्ते सतहत्तर, ग्यारह दूना बाईस, ग्यारह छक छियासठ। और चार से कटेगा क्या, चार से कटेगा तो अगर देखो चार से नहीं कट रहा है तो ये दो से तो कट जाएगा, कितनी बार में कटेगा भाई, तो दो तिया छः, एक सात दो छक बारह और दो तिया छः, है ना, छत्तीस दूना बहत्तर और तीन दूना छः। अब देखो तीन सौ तिरसठ गुना तिरसठ करेंगे, फिर दो से भाग लगाएंगे, दस के हिसाब से दशमलव बैठाएंगे तो बड़ा मेहनत लग जाएगा। और ऑप्शन भी काफ़ी क्लोज है, ग्यारह सौ तैंतालीस पॉइंट समथिंग करके दिया है। तो आप देखो किस तरीके से सोचेंगे कि क्वेश्चन जल्दी सॉल्व हो जाए, कैलकुलेशन नहीं करना पड़े। यहाँ तीन तिया नौ है इकाई अंक पर, और देखो इस नीचे वाले दस का रोल तो बस यही है कि पीछे से एक अंक पे दशमलव दे देगा, ठीक है, दशमलव दे देगा। और नीचे ये जो दो है, नीचे ये जो दो है वो इस नौ के नीचे है और एक दस है, तो नौ में दो से भाग लगाएंगे तो क्या आएगा भाई, फोर पॉइंट फाइव टाइप का चीज नजर आएगा, नहीं। और नीचे दस है तो इस दस की वजह से दशमलव एक अंक और आगे शिफ्ट होगा, मतलब ऑप्शन में आपको पीछे पांच नजर आना चाहिए, दो अंक पर दशमलव नजर आना चाहिए, जो केवल और केवल ऑप्शन नंबर बी में है। कुछ भी ज्यादा दिमाग लगाने का जरूरत नहीं है। <coughs> तो अगर मेथड समझ में आया है तो फिर अगला क्वेश्चन ये देखिए क्या कह रहा है। एक फल विक्रेता के पास कुछ संतरे थे, साठ परसेंट संतरा बेच देता है, फिर भी उसके पास तीन सौ अस्सी बच जाते हैं, तो आरंभ में कितने थे? तो चालीस प्रतिशत का मान तीन सौ अस्सी हुआ, क्योंकि साठ परसेंट बेच दिया चालीस परसेंट बचा, तो आरंभ में मतलब सौ प्रतिशत। चलो ये निकाल के तुम लोग कमेंट में उत्तर बताओ कि क्या होगा एक सौ छप्पन नंबर क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन देखो, एक संख्या में बयालीस परसेंट घटाने पर प्राप्त संख्या उस संख्या का सत्तर प्रतिशत के बराबर होती है, तो संख्या क्या है? इस संख्या का दो बटा पांच भाग बताओ, ठीक है। तो देखो बयालीस घटाने पर सत्तर परसेंट प्राप्त होता है, <coughs> संख्या अपने आप में सौ प्रतिशत रहा होगा, घट के ये सत्तर प्रतिशत हो गया, तो कितना घटा भाई? तीस प्रतिशत घटा। आप कहेंगे तीस प्रतिशत घटा सर, तो ये जो तीस परसेंट घटा वही ना बयालीस होगा, क्योंकि बयालीस घटाने पर प्राप्त हुआ था सत्तर प्रतिशत, तो इसका मतलब तीस प्रतिशत का मान बयालीस है, तो दस प्रतिशत का मान क्या होगा? तीन से काट देंगे तो चौदह आएगा, है ना। और देखो संख्या का दो बटा पांचवा भाग पूछा जा रहा है, तो दो बटा पांच भाग को हम लोग चालीस प्रतिशत भी कहते हैं। अगर आपको याद है तो ठीक है, नहीं तो दो बटा पांच को फिर सौ बटा सौ से गुना करके आप निकालेंगे, और पाँच से सौ काटेंगे बीस बार में, बीस दूना चालीस आएगा, नीचे वाला सौ का प्रतिशत का चिन्ह बनेगा, मतलब चालीस प्रतिशत बनेगा। तो कैलकुलेशन से बचने के लिए बहुत सारा भिन्न से प्रतिशत में जो बदलने वाला डाटा है उसका चार्ट प्रतिशत लेक्चर का जो शुरू हुआ था वहीं पे हम ढेर सारा डाटा दिए थे कि ये आपको पता होना चाहिए, जो बार बार एग्जाम में आता रहता है। तो दस प्रतिशत है चौदह, तो चालीस प्रतिशत कितना होगा? तो दस को चार गुना चालीस, तो चौदह चौका छप्पन, आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी। आया बात समझ में? अगला क्वेश्चन देखा जाए, <coughs> एक सौ दस के एक सौ दस प्रतिशत का दस प्रतिशत कितना होगा? तो पहली बात तो यह है कि ग्यारह गुना ग्यारह नजर आना चाहिए, नहीं जो केवल ऑप्शन नंबर डी में नजर आ रहा है, बाकी तो किसी में है ही नहीं। ग्यारह गुना ग्यारह क्या होता है? एक सौ इक्कीस, तो वही नजर आ रहा है। अगर मान लो ये चीज नहीं पकड़ पाते हैं तब आपको क्या करना होगा, एक सौ दस का एक सौ दस बटा सौ का दस बटा सौ करना ये होगा, और तब आपको पता चलेगा कि अच्छा यहाँ पे जीरो जीरो कट रहा है, एक जीरो कट रहा है, तो ऊपर बस यही नजर आ रहा है। तो इस चीज को विजुअलाइज करने के लिए क्या चाहिए भाई? प्रैक्टिस। प्रैक्टिस आप जितना करेंगे उतना ज़्यादा परफेक्शन आएगा। नहीं कहते हैं practice makes a man perfect. तो इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा सवाल सॉल्व कीजिए और क्वेश्चन बैंक लगाना बहुत जरूरी है किसी भी एग्जाम को क्लियर करने के लिए। अब देखो ये क्या कह रहा है, सॉरी ये तो पहले ही टिक लग गया, लेकिन वो आंसर है या नहीं पता नहीं। क्या कहा जा रहा है कि विलयन में पानी की 320 ग्राम मात्रा में नमक 33 ग्राम है, ठीक है। तो द्रव्यमान प्रतिशत द्वारा द्रव्यमान के संदर्भ में सांद्रता बताइए, सीधा प्रतिशत नहीं करना है, द्रव्यमान के संदर्भ में। तो नमक कितना है भाई? 33 ग्राम, ठीक है। और कितने में, तो भाई कुल भार कितना हो जाएगा उस विलयन का, तो 320 ग्राम प्लस 33 ग्राम, टोटल वजन, वजन तो बढ़ेगा ना भाई, भले क्वांटिटी बढ़े या ना बढ़े, एक गिलास पानी में जब आप नमक घोलते हैं तो नमक उस पानी में घुल जाता है और गिलास में जो पानी है उसका वॉल्यूम नहीं बढ़ता है। ये साइंस का एक्सपेरिमेंट बचपन में आप लोग पढ़े होंगे कि नमक जाता कहाँ है। तो पानी के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उसके बीच में जो स्पेस होता है, गैप होता है, छोटे-छोटे गैप्स होते हैं मॉलिक्यूल्स के बीच में, अणु के बीच में, उसमें नमक जो है छोटा-छोटा कण के रूप में जाके जम, अ, आराम से सेट हो जाता है और इस वजह से वो उतनी ही पानी का वॉल्यूम में <coughs> बिना वॉल्यूम को बढ़ाए हुए घुल जाता है। और जब तक नहीं घुलेगा ना, नीचे अगर पेनी में जमा है नमक, तब तो वॉल्यूम बढ़ा रहेगा, लेकिन जैसे ही आप घोल दोगे तो वॉल्यूम वॉल्यूम थोड़ा सा जो है उस बढ़े हुए वॉल्यूम के मुकाबले कम हो जाएगा। मतलब पहले जितना था पानी उतना ही हो जाएगा, नमक डालने के पहले जितना पानी था उतना हो जाएगा घुलने के बाद। ठीक है, नहीं समझे? देखो इसमें एक गिलास पानी था, इसका वॉल्यूम जो भी था, जब आप नमक डालेंगे तो थोड़ा सा वॉल्यूम बढ़ेगा और जब नमक घोल देंगे तो वापस उतने पर आ जाएगा। आया बात समझ में? क्योंकि वो बीच में जाके फंस जाता है। लेकिन भले वॉल्यूम बढ़े या ना बढ़े, वजन तो बढ़ेगा, क्योंकि 320 ग्राम पानी लिए थे, 33 ग्राम नमक लिए थे, तो कुल मिला के तीन सौ तिरपन ग्राम वॉल्यूम, आयतन नहीं सॉरी भार हो गया उसका, द्रव्यमान तीन सौ तिरपन ग्राम हो गया। अब द्रव्यमान के हिसाब से सांद्रता निकालने के लिए आपको इसको कैलकुलेट करना होगा। मतलब ऊपर है 3300 और नीचे है तीन सौ तिरपन। अब देखो ये भी भाग लगाना मुश्किल है, है ना मुश्किल। लेकिन जब हम लोग विलयन की सांद्रता निकाल रहे हैं तो आंसर प्रतिशत में ही आएगा, ऑप्शन नंबर एक खत्म होगा, पहली बात तो ये। दूसरी बात कि ऊपर है 330, अगर तीन सौ तिरपन पे जीरो होता तो पूरा पूरा 10 बार में कट जाता, थोड़ा सा कम पड़ रहा है, तो इसका मतलब 10 से ज्यादा तो होगा नहीं, ऑप्शन नंबर डी भी खत्म हो गया। अब बचा ये दोनों। <coughs> अगर कैलकुलेशन थोड़ा सा फास्ट हुआ तो आप इन दोनों में भी बहुत अच्छे से बाइफर्केशन कर देंगे कि कौन सा आंसर आने वाला है, लेकिन चूंकि दोनों 9 पॉइंट में ही है तो आप एग्जाम में भाग दे ही लें तो सेफ रहेगा, क्योंकि जो बहुत अच्छे प्रैक्टिस में वो तो अंदाजा लगा लेगा कि इसका आंसर क्या आने वाला है, लेकिन अगर नहीं है तो फिर थोड़ा सा सेफ रहना चाहिए, वहाँ अंदाजा मत लगाइए जहाँ थोड़ा सा क्लोज हो। ठीक है, देखो कैसे अंदाजा कैसे लगाना है वो भी हम बताते हैं और कैलकुलेशन भी दिखाते हैं। देखो तीन सौ तिरपन में तीन सौ तिरपन से तैंतीस सौ में भाग लगाए तो ये तो तय है कि नौ बार में लगना है, क्योंकि यही दो ऑप्शन बचना है, और नौ बार में लगाएंगे तो कितना आएगा भाई, नौ तिया सत्ताईस का सात, बाकी का दो, और पाँच नवा पैंतालीस, छियालीस सैंतालीस, सैंतालीस का सात, बाकी का चार, और नौ तिया सत्ताईस और चार इकतीस। ठीक है, अब देखो यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि तेईस तो इधर से बच गया, दो में से एक गया एक, एक सौ तेईस बच रहा है। ठीक है, <coughs> और जब भी आपको 123 बचता हुआ दिख जाए तो ये तो समझ में आ गया कि भाई अगला एक जीरो बिठाते ही आप फिर से भाग लगा पाएंगे। यहाँ पे बगल में जीरो है, दशमलव के बगल में जीरो है, तो बगल में जीरो का मतलब ये है ना कि पहला बार जीरो कोई अंक उतारे आप या जीरो लगाए तो भाग नहीं लगा, तब फिर दूसरा अंक आता है। जैसे जीरो कैसे आएगा, जैसे मान लो कि पंद्रह से किसी में भाग लगा रहे हैं, सोलह में, ठीक है, तो पंद्रह एकम पंद्रह लगाए, यहाँ घट के क्या आया एक, दशमलव देके एक जीरो उतारे, दस में अभी भी पंद्रह से नहीं लग रहा है, तो एक और जीरो उतारने के लिए यहाँ पर जीरो दिया जाएगा तब ना आएगा। तो दशमलव के बाद जीरो तो तब आएगा जब आपको दो दो बार संख्या उतारने का जरूरत पड़ जाए, एक संख्या जीरो देने पर काम नहीं चले, है ना, लेकिन यहाँ एक संख्या जीरो देने पर ही काम चल रहा है। तो जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि अच्छा तीन सौ तिरपन और तीन सौ तीस का जो डिफरेंस है वो आपको अच्छा खासा एक सौ तेईस के आसपास मिल रहा है, तो अगला अंक कोई सही नंबर मिलेगा, जीरो नहीं मिलेगा।
तो उस हिसाब से आप बी टिक कर सकते हैं। आई बात समझ में? बाकी और आगे बढ़ाओगे तो आंसर तो मिल ही जाएगा। तो ये वो एक सौ उनसठ और एक सौ साठ देखो सेम टाइप का क्वेश्चन है कि 320 ग्राम सामान्य नमक में 31 ग्राम है नमक है, पानी 320 ग्राम है। तो इसको करके आप लोग कमेंट में उत्तर कीजिए जल्दी। दो क्वेश्चन आप लोगों के लिए छोड़ा है मैंने इस लेक्चर में, दोनों का आंसर आप लोग कमेंट में बताइए, जिसका सही आंसर होगा उसको हम <coughs> लाइक या हार्ट दे देंगे ताकि और भी लोगों को पता चल जाए कि सही उत्तर क्या है। तो पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, रुकना नहीं है जब तक कि रिजल्ट ना आ जाए, ठीक है। पूरा प्रयास अपना जारी रखना है, जिंदा रहना है, जागरूक रहना है, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।